हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनिया soniya ki rasoi में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियोस, मेरी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मुझे सपोर्ट करने के लिए फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें। आज की रेसिपी के लिए चलिए अपने किचन की ओर चलते हैं। यहाँ मैंने आधा कटोरी चने की दाल ली है। चने की दाल को एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें पानी डालकर इसे अच्छे से दो से तीन बार अच्छे से हमें इन्हें वॉश कर लेना है, ताकि जितना भी डस्ट गंदगी जो भी हो अच्छे से निकल जाए। देखिए यहाँ मैंने इसे दो से तीन बार अच्छे से पानी से अच्छे से धो लिया है। अब एक कुकर लेंगे, कुकर में दाल को ट्रांसफ़र कर देंगे। साथ ही यहाँ मैंने दो बंच के करीब पालक की भाजी ली है। देखिए इस तरह से मैंने पालक को अच्छे से साफ़ कर लिया है। उसके बाद ही हमें इसमें यूज़ करना है। अब कुकर में सभी पालक को अच्छे से ट्रांसफ़र कर देंगे। अब साथ ही यहाँ मैंने कच्चे आम लिए। कच्चे आम को छील कर उस कम से कम हमें आधे कच्चे आम को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाल देना है। साथ ही थोड़ी सी हल्दी। अब हमें इसमें पानी ऐड करना है। पानी इतना कि हमने यहाँ आधा कटोरी चने की दाल ली थी तो एक कटोरी हमें इसमें पानी ऐड करना है। अब ढक्कन लगाकर इसे तीन से चार सीटी लगा लेना है। बस तीन से चार सीटी के बाद देखिए हमारी दाल भी अच्छे से गल चुकी है। आइए अब इसमें तड़का लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से दाल अच्छे से गल जानी चाहिए। आइए अब इसमें तड़का लगा लेंगे। इसके लिए यहाँ एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो से तीन बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल डालेंगे। ऑयल को अच्छे से हमें गर्म हो जाने देना है। उसके बाद ही इसमें बाकी सामान ऐड करेंगे। गर्म हो जाने पर इसमें राई, जीरा, अब दोनों चीज़ों को अच्छे से हमें तड़क जाना देना है। उसके बाद ही इसमें दूसरा चीज़ ऐड करेंगे। अब यहाँ मैंने एक बड़े प्याज को बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है, उसे डाल देंगे। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब साथ ही इसमें लहसुन की कलियाँ दस से बारह, जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया, और चार से पाँच खड़ी वाली लाल मिर्च ऐड करेंगे। dal Palak में लहसुन और लाल मिर्च का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए आप अगर लहसुन खाते हो तो लहसुन अच्छा ज़्यादा ही यूज़ करें। अब अच्छे से इसमें चम्मच चला लीजिए और इन्हें हमें गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई कर लेना है। देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें यहाँ मैंने एक बड़े टमाटर को बारीक टुकड़ों में कट कर लिया, उसे भी डालकर अच्छे से हमें इन्हें मिक्स कर लेना है।
अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। सूखे मसालों में एक चम्मच भर के रेड चिली पाउडर, साथ ही हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर ऐड करेंगे। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और टमाटर के गलने तक अब सभी सूखे मसालों को भी अच्छे से मिक्स करके इसमें पका लेना है। साथ ही जब तक हमारे टमाटर भी अच्छे से गल जाएंगे। देखिए बस कुछ ही देर में सभी मसाले अच्छे से सीख चुके हैं और टमाटर भी अच्छे से गल चुके हैं और इन्होंने अपना ऑयल भी छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। हमें अब इस स्टेज पर जो हमने चना दाल और पालक को बॉईल करके रखा था उसे ऐड कर लेंगे। याद रहे हमने इसमें बिल्कुल भी अलग से पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो बिल्कुल भी ये खाने में अच्छी नहीं लगेगी। अब हो सके तो इसमें अगर आपको पानी ऐड करना ही है तो आप गर्म पानी करके ऐड करें। अब साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी गरम मसाला पाउडर और सभी चीज़ों को इस बैलेंस करने के लिए थोड़ी सी इसमें चीनी डालेंगे, क्योंकि आज हमने अपने दाल में कच्चे आम का यूज़ किया है, इसलिए सभी चीज़ों में कोई अच्छे से इसका स्वाद उभर के आए, इसलिए थोड़ा सा हमने इसमें चीनी ऐड करना ज़रूरी है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हमें इसमें ढक्कन लगाकर एक उबाल आने तक इन्हें वापस से पका लेना है। देखिए एक उबाल हो जाने के बाद हमारी दाल बनके अच्छे से तैयार है। देखिए इस तरह से अब अच्छे से एक बार मिक्स कर लीजिए और ऊपर से बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती ऐड करें। गैस बंद करके आइए अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। आप इस chana dal palak की रेसिपी को दाल, चावल, रोटी और पूड़ी पराठा के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आपको मेरी दाल तड़का या पालक दाल की सब्ज़ी जो भी आप बोलें कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और एक बार मेरे तरीके से बनाकर ट्राई ज़रूर करें।